हेलो बच्चों, वेलकम बैक। अब हम देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक जो है making of Germany and Italy. तो Germany और इटली कैसे बना वो यहाँ पे हम देखेंगे 4.1 Germany के बारे में, Germany की कहानी कि कैसे वो यूनिफाई होता है। तो इसमें टॉपिक है can the army be the architect of a nation, क्या एक Army एक देश बना सकती है वो। तो 1848 के बाद, मतलब जब फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट फेल हो जाती है, किंग सबको डिसबैंड कर देता है, उसके बाद की कहानी। तो इसमें एजुकेटेड मिडिल क्लास के जो लिबरल्स होते हैं वो ट्राई करते हैं Germany को यूनिफाई करने का with the help of large land owners of Prussia, जिनका दूसरा नाम होता है जंकर्स। तो इनकी हेल्प से ये लोग ट्राई तो करते हैं कि Germany को यूनिफाई कर दे, बट ये प्लान फेल हो जाता है क्योंकि एक तरफ लिबरल्स और जंकर्स होते हैं, दूसरी तरफ होती है मोनार्की और मिलिट्री। तो इनके सामने प्लान फेल हो जाता है। अब सारी जिम्मेदारी जो आ जाती है वो प्रूशिया के हाथ में आ जाती है। प्रूशिया अब नया लीडर होता है जो Germany को यूनिफाई करने का ट्राई करेगा। अब इसमें जो मेन कैरेक्टर आपको याद रखना है बच्चों वो है chief minister Otto von Bismarck. ये प्रूशियन Army और ब्यूरोक्रेसी के साथ मिलकर काम करते हैं और Germany को यूनिफाई करने का सारा प्लान करते हैं। तो इसी में तीन वॉर्स होती हैं सात साल तक, किसके खिलाफ वो भी आपको याद रखना है, अगेंस्ट ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस। तो इनके खिलाफ सात साल तक ये लड़ाई लड़ती है और अंत में प्रूशियन विक्ट्री होती है। और इसी के साथ Germany को यूनिफाई करने का जो प्रोसेस है वो पूरा कंप्लीट हो जाता है बच्चों। अब इसमें एक डेट और याद रखनी है आपको, 18 जैन 1871। इसमें क्या होता है, प्रूशियन किंग जो थे ना विलियम वन, उनको Germany का नया एम्परर बना दिया जाता है। अब जब ये पूरी सेरेमनी होती है तो उस टाइम पे सब लोग वहां पे मौजूद होते हैं at the palace of Versailles, जिसमें ऑटो वॉन बिस्मार्क तो थे ही, जर्मन प्रिंसेस और बहुत सारे रिप्रेजेंटेटिव्स, सारे मिनिस्टर्स, सब लोग मिलके Germany का नया एम्परर प्रोक्लेम करते हैं, जिनको विलियम वन, केसर विलियम वन। तो इसी के साथ हमने देखा बच्चों कि कैसे Germany यूनिफाई होता है। इसके बाद हम लोग देखेंगे इटली की कहानी जो थोड़ी सी इससे बड़ी है। Thank you so much, bye bye.